HareHrishna. तो हम कार्तिक महीने के महात्म्य का श्रवण कर रहे हैं। तो पिछली बार हमने बाईसवां अध्याय संपूर्ण किया था, जिसमें ये बात आई थी कि नारद जी जो कथा सुना रहे हैं राजा पृथु को, तो उसके अंतर्गत ये बात आई थी कि कलहा नाम की एक राक्षसी को धर्मदत्त नाम के ब्राह्मण ने अप, अपने जीवन भर के कार्तिक व्रत का आधा फल दिया, जिसके फलस्वरूप उसको दिव्य स्वरूप प्राप्त हो गया और वैकुंठ में जाने के लिए वो उसका शरीर, आध्यात्मिक शरीर उससे प्राप्त हो गया और वैकुंठ से विमान आया, जिसमें कि भगवान के दो पार्षद थे, पुण्यशील और सुशील, और वो जो है इस कलहा नाम की स्त्री को अब वैकुंठ ले जाने के लिए आ गए थे, विमान लेकर के आ गए थे। और उस समय धर्मदत्त ब्राह्मण ने फिर कुछ प्रश्न किया, उसके उत्तर में उन्होंने पुण्यशील और सुशील ने जो कथा सुनाई वो अपनी ही कथा थी वास्तव में, कि यही दोनों जब इस पृथ्वी में थे तो चोल नाम के राजा थे और एक विष्णु विष्णुदास नाम के ब्राह्मण थे। तो जो पुण्यशील थे वो विष्णुदास नाम के ब्राह्मण थे और जो सुशील थे वो चोल नाम के राजा थे। तो चोल नाम के राजा को और विष्णुदास को दोनों को वैकुंठ कैसे प्राप्त हुआ? कार विष्णुदास कार्तिक का व्रत करते थे और जो चोल नाम के राजा हैं उन्होंने फिर भगवान की शुद्ध भक्ति प्राप्त करने के लिए हवन कुंड में, हवन कुंड की अग्नि में ही प्रवेश किया था। तो इस प्रकार से दोनों वैकुंठ चले गए। तो वो बताते हैं कि हम ही वो पुण्यशील और सुशील नाम के द्वारपाल हैं जिनकी कथा हमने सुनाई और कार्तिक के महात्म्य के संबंध में ये कथा थी। तो जब पुण्यशील सुशील ने अपने ये कथा सुनाई तो अब अध्याय तेईसवां शुरू होता है, जिसमें धर्म तत्व ब्राह्मण एक प्रश्न करते हैं। तो क्या प्रश्न करते हैं? हाँ, वो प्रश्न करते हैं कि हे महात्मा लोग, आप जो है भगवान के धाम से, वैकुंठ धाम से आए हैं और वहाँ भगवान की सेवा में लगे हुए हैं और भगवान के आप भी किसी द्वार के द्वारपाल हैं, पुण्यशील और सुशील। लेकिन आ, मैंने तो सुना था कि जय और विजय भी भगवान के द्वारपाल हैं, तो उन्होंने कौन सा व्रत किया या कौन सा नियम किया जिससे वे विष्णु रूप धारण करने वाले हुए। तो जय विजय भी जो है विष्णु रूप धारण करते हैं और भगवान के द्वारपाल हैं, है ना। तो धर्मदत्त ब्राह्मण ने जो जिज्ञासा की, तो ये भी आ, जो उत्तर आ, मिलता है आगे चल कर के जो पुण्यशील और सुशील उत्तर देंगे, तो इसमें भी कार्तिक की महिमा है। तो उन्होंने जो धर्मदत्त ने जो पूछा कि उन्होंने कौन सा व्रत या नियम किया था कि विष्णु रूप धारण करने वाले हुए हैं, तो ये जो है एक प्रश्न है जो कि कोई व्यक्ति अगर कथा का कुछ ज़्यादा मंथन करता है तो ऐसा प्रश्न उठता है। तो धर्मदत्त ने कथा का मंथन किया और वो सोचने लगे कि अगर पुण्यशील और सुशील ये दो भगवान के द्वारपाल वैकुंठ में जो है पहले आ, कार्तिक व्रत के प्रभाव से अगर वैकुंठ गए हैं तो जय और विजय नाम के द्वारपाल हैं, पहले वो भी पृथ्वी में अगर रहे तो कौन से कर्म, कौन सा व्रत, कौन सा नियम उन्होंने पालन किया जिसके द्वारा वो वैकुंठ में गए। तो <clears throat> Dharmadatta ने कहा, जयश्च विजयश्चैव विष्णोर्द्वास्थो श्रुतो मया किं नु ताभ्यां पुराचीर्णं यस्मात् तद्रूपधारिणो। तो इसके उत्तर में पुण्यशील और सुशील बताते हैं तो वैकुंठ के द्वारपाल, जो वैकुंठ के द्वारपाल हैं तो उनको वैकुंठ की सब सूचना पता है, है ना। तो स्वयं जो है वैकुंठ के द्वारपालों से धर्मदत्त ब्राह्मण जो है ये प्रश्न कर रहे हैं, है ना। तो ये मतलब बड़ी मतलब अद्भुत और बड़ी आश्चर्य की ये बात है कि आ, आ, जो वैकुंठ का समाचार आ, दे रहे हैं, कौन दे रहे हैं? वैकुंठ के ही द्वारपाल दे रहे हैं। तो पुण्यशील और सुशील ने उत्तर दिया कि हे ब्राह्मण, तृणबिंदु की कन्या हुई देवहूति है। तृणबिंदु एक राजा हुए, उनकी कन्या हुई देवहूति और उसमें कर्दम ऋषि की दृष्टि ही से दो पुत्र उत्पन्न हुए। कर्दम मुनि उनके पति, देवहूति के पति। तो यहाँ पर बताया गया कि तृणबिंदु की कन्या देवहूति, लेकिन श्रीमद् भागवत में बताया गया है कि स्वयंभू मनु की पुत्री है देवहूति, आकुति, देवहूति, प्रसूति, तीन कन्याएं हैं। अब यहाँ पर तृणबिंदु की पुत्री देवहूति, तो इससे पता चलता है कि ये कोई दूसरे कल्प की घटना है कि जब कर्दम मुनि का विवाह हुआ था, देवहूति से अवश्य हुआ था, आ, लेकिन देवहूति स्वयंभू मनु की कन्या ना होकर राजा तृणबिंदु की कन्या हुई। तो कर्दम मुनि की दृष्टि से दो पुत्र उत्पन्न हुए। तृणबिंदोस्तु तृणबिंदोस्तु कन्यायां देवहूत्यां पुरा द्विज कर्दमस्य च दृष्टेस्तु पुत्रो दो संबभूवतुः।
तो बड़े पुत्र का नाम था जय और छोटे पुत्र का नाम था विजय। तो दृष्टि से ही अपनी पत्नी में पुत्र उत्पन्न किए कर्दम मुनि। मतलब इतने पवित्र हैं कि अपनी दृष्टि से अपनी पत्नी में दो पुत्र उत्पन्न किए। तो बड़े का नाम था जय और छोटे का नाम था विजय। तब उसी देवहूति में योग कर्म को जानने वाले कपिल मुनि उत्पन्न हुए। ज्येष्ठो जय कनिष्ठो भून विजयस्येति नामितां तस्यामेव भवत् पश्चात कपिलो योग कर्म वेन। तो देवहूति से कपिल भगवान का जन्म हुआ। तो ये तो भागवत में भी मिलता है। तो इस कल्प में जो है जो देवहूति से कपिल भगवान हुए, तो उस कल्प में भी कर्दम मुनि की पत्नी देवहूति रही और कपिल भगवान उत्पन्न हुए। लेकिन अंतर क्या है कि इस कल्प में जय विजय ये दो पुत्र कर्दम मुनि के द्वारा देवहूति में नहीं उत्पन्न हुए, बल्कि नौ कन्याएं उत्पन्न हुई और उनके बाद कपिल मुनि उत्पन्न हुए। और उस कल्प में आ, क्या था कि कर्दम मुनि की दृष्टि से जय विजय नाम के दो पुत्र हुए देवहूति से, और उसके बाद कपिल मुनि हुए, है ना। तो इस प्रकार से कल्प भेद से इन कथाओं में अंतर होता है। हाँ। अच्छा, फिर अब जय और विजय ये विष्णु की भक्ति में सदा लगे रहे। ये जय विजय जो है, जो कर्दम मुनि की दृष्टि से देवहूति के से उत्पन्न हुए, तो ये इतने पवित्र थे। कर्दम मुनि की दृष्टि पवित्र थी, देवहूति हाँ, का शरीर बहुत पवित्र था। तो इस प्रकार से जो है ये दो पुत्र जो जय और विजय नाम के हुए, ये विष्णु की भक्ति में सदा लगे रहे। तो बहुत ही दिव्य इनका जो है स्वभाव था। और भगवान श्री कृष्ण में इंद्रियों की वृत्ति को लगाकर दोनों असाधारण धर्मात्मा हुए। असाधारण धर्मात्मा यानी बहुत बड़े वैष्णव। कोई धर्मात्मा होता है तो धर्मात्मा तो हाँ हो सकता है कि वैष्णव ना हो, लेकिन असाधारण धर्मात्मा का मतलब क्या है? वैष्णव। तो ये महान वैष्णव हुए। हम्म। जयश्च विजयश्चैव विष्णु भक्तिरतो सदा तस्मिन् निष्ठेन्द्रिय ग्रामो धर्मशीलो बभूवतुः। दोनों सदा अष्टाक्षरी विद्या का जप करते हुए विष्णु के व्रत में लगे रहते थे। अब अष्टाक्षरी विद्या क्या है? एक तो द्वादशाक्षरी विद्या है। द्वादश का मतलब बारह, तो बारह अक्षर की विद्या वो ओम नमो भगवते वासुदेवाय है। और अष्टाक्षरी विद्या यानी आठ अक्षर का जो मंत्र है वो ओम नमो नारायणाय, ओम नमो नारायणाय, ये आठ अक्षरों का मंत्र है। तो इस आठ अक्षरों के मंत्र का जप करते हुए हाँ विष्णु के व्रत में संलग्न रहते थे। तो विष्णु के व्रत में संलग्न रहते थे, तो विष्णु का व्रत हाँ दो हैं, एक तो एकादशी का व्रत और दूसरा कार्तिक का व्रत। ये दो जो है व्रत भगवान विष्णु को प्रसन्न करने वाले हैं। तो विष्णु के व्रत में लगे रहते थे, तो हमेशा एकादशी का व्रत और कार्तिक का व्रत ये दोनों करते थे। और विष्णु भगवान सदा पूजन के अवसर पर इनको साक्षात दर्शन दिया करते थे। रोज जब भी पूजा करें ये दोनों लोग तो साक्षात भगवान दर्शन दे देते। देखिए कितनी बड़ी बात है। तो जय विजय जो है ये जो मुनि हुए तो ये कितने बड़े भक्त थे, असाधारण भक्त थे कि जब भी पूजा करें तो भगवान साक्षात दर्शन देते थे। साक्षात दर्शन का मतलब हाँ कि जो कुछ भी बात करना चाहो बात कर लो भगवान से। मतलब भगवान साक्षात अगर आ जाएं तो जैसे मैं किसी भक्त के साथ, किसी व्यक्ति के साथ बात करता हूँ तो उसी प्रकार से वो भगवान के साथ आमने सामने बात कर सकते थे। तो पूजा का जो है इनका इतना पवित्र नियम था, इतनी पवित्र भाव से पूजा करते थे कि साक्षात विष्णु हाँ उनको दर्शन दिया करते थे। नित्यमष्टाक्षरी जाप्यो विष्णु व्रत कराभो साक्षात्कारं ददो विष्णु तयोर्नित्यार्चने सदा। अब एक बार ये दोनों मुनि राजा मरुत नाम के राजा के यज्ञ में बुलाए गए। तो राजा मरुत एक बहुत महान राजा हुए हैं, बहुत बड़े भक्त हुए हैं, जिन्होंने यज्ञ किया था और वो यज्ञ विश्व के इतिहास में ऐसा यज्ञ कहीं नहीं हुआ। उनका जो है कितना बड़ा कुंड, ये भी काफ़ी विस्तार से वर्णन हुआ है कि कितना बड़ा कुंड था, यज्ञ का कुंड था, और कितनी मोटी धारा घी की उसमें गिराई जा रही थी, और कितने उसमें ब्राह्मण थे, कितने ऋत्विक थे, हाँ, तो ये सब जो है उसका वर्णन हुआ है। तो राजा मरुत के यज्ञ में ये दोनों बुलाए गए। तब यज्ञ कराने में चतुर देवता और ऋषियों के माननीय ये दोनों वहाँ पर गए। तो ये जो है दोनों ही सम्मानित थे, देवताओं के बीच में भी और ऋषियों के बीच में भी दोनों सम्मानित थे। कौन? ये दोनों मुनि, क्या नाम है? जय और विजय, बहुत सम्मानित थे। तो राजा मरुत के यज्ञ में दोनों गए। मरुत्तेन कदाचिन मरुत्तेन कदाचिद्वा वाहूतो यज्ञ कर्मणि जगमतुर्यज्ञ कुशलो देवर्षि गण पूजित। उस यज्ञ में जय नाम के जो मुनि हैं वो ब्रह्मा बने और विजय नाम के मुनि याजक बने और उस यज्ञ को संपूर्ण किया। तो ब्रह्मा यज्ञ में अगर कोई व्यक्ति ब्रह्मा बनता है तो ब्रह्मा का मतलब होता है कि वो व्यक्ति जो है यज्ञ में कहाँ कमी है, कहीं मंत्र के उच्चारण में कोई कमी है तो वो बताता है, और किसी सामग्री में कुछ दोष है तो वो बताता है, और किसी क्रिया में अगर कुछ कमी हो रही है तो बताता है, ये करना ये नहीं करना। तो ये ब्रह्मा हाँ का ये कार्य है। तो ये ब्रह्मा जी वो नहीं है जो कि भगवान विष्णु के नाभि से उत्पन्न हुए। यहाँ पर यज्ञ में एक जो हो कार्यकर्ता होते हैं ब्राह्मण, तो वो जो है ब्रह्मा का पद जब लेते हैं तो उनको पूरा अधिकार रहता है कि वे आ, हर चीज़ में अगर कोई कमी हो तो वो बताएंगे और उस कमी को दूर आ, करना होगा। तो जय जो मुनि थे वो ब्रह्मा बने और विजय याजक बने। हाँ, तो याजक का मतलब है होता जो कि पूजा करेंगे या हवन करेंगे तो याजक बने और उस यज्ञ को संपूर्ण कर दिया। तो यज्ञ पूरा हुआ। <clears throat> जयस्तत्र भवन ब्रह्मा याजको विजयो भवन ततो यज्ञ विधिं कृत्स्नं परिपूर्णं च चक्रतुः। यज्ञ के अंत का स्नान करके मरुत ने मरुत राजा मरुत ने उन दोनों को बहुत सा धन दिया और वे दोनों धन लेकर अपने आश्रम को आ गए। मरुत्तो भृतस्नातस्ताभ्यां वित्तं ददौ बहु तत्समादाय तो वित्तं जगमतु स्वाश्रमं प्रति। तो जब यज्ञ पूरा हो गया तो राजा मरुत ने इन दोनों ब्राह्मणों को बहुत सा दान दिया, क्योंकि राजा मरुत का यज्ञ इतना मतलब था आ, महान था कि उसमें जो है ब्राह्मणों को बहुत दान दिया गया था, बहुत दान दिया गया था। तो जब इन दोनों को दान मिला तो अपना अपना धन लेकर के आश्रम पर आ गए। हम्म। अब पृथक पृथक विष्णु के पूजन और भगवत प्रसन्नता के लिए उस धन के बांटने में परस्पर स्पर्धा हो गई। हम्म। अब क्या था कि भगवान विष्णु की पूजा करनी है, हा? भगवान की प्रसन्नता के लिए पूजा करनी है, तो धन के बांटने में परस्पर स्पर्धा हो गई। स्पर्धा हो गई मतलब कुछ मतभेद हो गया, धन के बांटने में मतभेद हो गया। हम्म, क्या <clears throat> यजन आए पृथक विष्णु तुष्ट्यर्थम तो तदा मुनि तद्धनम विभजन्तो तो पस्पर्धा ते परस्परम। तो एक दूसरे से स्पर्धा हुई धन के बांटने के संबंध में। अब यहाँ धन के बांटने के संबंध में जो स्पर्धा हुई है या मतभेद हुआ, तो इसमें कोई लोभ नहीं है, किसी का धन के प्रति लोभ नहीं है। दोनों भगवान विष्णु के अनन्य भक्त थे, लेकिन धन के बांटने के संबंध में जो मतभेद हुआ वो तो केवल अपने विचार के कारण था, कि सिद्धांत के कारण, कि अपने सिद्धांत के अनुसार जो है वो बताते हैं कि धन को ऐसे बांटना है, दूसरा बताता है धन को ऐसे बांटना है, है ना। तो किस प्रकार का मतभेद हुआ? जय ने कहा कि इसका समान विभाग होना चाहिए, जितना धन तुम्हें मिला और जितना धन मुझे मिला। जय तो बड़े तो बड़े ने कहा कि देखो तुम्हारा जितना धन है और मेरा जितना धन है सब जो है इकट्ठा कर लो, फिर आधा आधा बांट लेते हैं, आधा आधा बांट लेते हैं। विजय ने कहा ये ना होगा, जो जिसने पाया वो उसका है। <laughs> तो जो छोटे थे विजय वो बोले नहीं ऐसा नहीं है, हैं? आपको जितना मिला है वो आपका है, जितना मिला मुझे मिला वो मेरा है, है ना। तो यहाँ पर कोई ऐसी बात नहीं थी कि विजय ने ये सोच के बोला कि मुझे ज़्यादा धन मिला है, नहीं, जय तो ब्रह्मा बने थे, तो ब्रह्मा का जो कार्य है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो संभावना तो ये है कि राजा मरुत ने जय को ज़्यादा धन दिया और विजय को कम धन दिया। तो ज़्यादा और धन, ज़्यादा धन और कम धन का कोई विचार ना करके जो सिद्धांत के अनुसार विजय को लगा कि उचित ये है, क्या उचित है ये विचार करते हैं। ब्राह्मण है तो ब्राह्मण जो है विचार करते हैं उचित और अनुचित का, उनके अंदर लोभ नहीं होता। न्याय के अनुसार हम्म, जो है धन का विभाजन होना चाहिए। तो जय का जो विचार था हाँ, कि न्याय यही है, उचित यही है कि तुम, तुम्हारा धन और मेरा धन इकट्ठा हो जाए और फिर आधा आधा हम लोग बांट लें। लेकिन विजय ने कहा कि नहीं, सिद्धांत ये है कि आपको जो धन मिला वो आपका है, मुझे जो धन मिला वो मेरा है। तो अब हाँ, अगर विचार किया जाए तो कौन सही है और कौन गलत है, दोनों सही मालूम पड़ रहे हैं। किसको आप गलत कहेंगे? गलत तो कोई नहीं है, है ना। लेकिन जब इस प्रकार का मतभेद हो गया, हम्म, हम्म, जयो ब्रवीत समो भागा क्रेतामिति तत्र सहां विजयस्याब्रवीन्न तन यल्लब्धं येन तस्य तन्। अच्छा, अब जब मतभेद हो गया तो जय ने क्षुब्ध होकर क्रोध से विजय को शाप दिया। तो जय ने शाप दे दिया विजय को, बड़े भाई थे, तो जय ने शाप दे दिया विजय को। क्या शाप दिया कि तू पाए हुए धन को देता नहीं है, इसलिए तू ग्राह्य हो जा। <laughs> क्योंकि ग्राह्य क्या करता है, उसके जो है मुंह में जो भी पकड़ में आ जाए तो फिर छोड़ता नहीं है, हैं? जैसे गज और ग्राह्य का युद्ध हुआ तो भगवान ने गज को यानी हाथी को सरोवर से बाहर निकाल लिया। तो ग्राह्य जो है पानी का जीव है, तो हाथी का पैर पकड़े था तो छोड़ करके पानी में चला जाता, लेकिन छोड़ना जानता नहीं, ग्राह्य छोड़ना जानता नहीं, तो पानी के बाहर ग्राह्य भी आ गया और पैर को छोड़ नहीं रहा। तो भगवान ने फिर क्या किया, ग्राह्य का गला काटा।
ग्राह का गला काट करके और हाथी के पैर को जो है छुड़ाया ग्राह से। तो मतलब ये है कि जब तक उसका सिर ना काटा जाए ग्राह छोड़ता नहीं है। जो पकड़ ले इसी इसी उसको ग्राह कहा जाता है। ग्राह का मतलब है जो ग्रहण करना जानता है, पकड़ना जानता है, छोड़ना जानता नहीं, इसलिए ग्राह उसका नाम ही है। तो आ, उन्होंने जय ने जो है विजय को साप दे दिया कि तुम ग्राह हो जा। हम्म। ततो सपञ्जयः क्रोधात् विजयं क्षुब्ध मानसः गृहीत्वा नाददास्येतन् तस्मात् ग्राहो भवेति तम्। अब विजय ने उनका साप सुन करके जय को साप दिया। छोटे भाई ने भी जो है बड़े भाई को साप दे दिया कि मद से भ्रांत होकर तुमने मुझे साप दिया है, इसलिए तुम भी हाथी हो जाओ। तो छोटे भाई ने बड़े भाई को हाथी बनने का साप दे दिया। विजयस्तस्य तं शापं श्रुत्वा सोऽप्य सपच्युतं मदभ्रान्तो सपस्त्वं मां तस्मान् मातंगतां व्रज। तब उन दोनों नित्य के पूजन में, दोनों ने नित्य के पूजन में भगवान से वृत्तांत कहा। अब जब दोनों बैठे पूजा के लिए और भगवान साक्षात आए तो दोनों ने कहा, अब भगवान से बात कर रहे हैं, सामने बिल्कुल आमने सामने बात कर रहे हैं, साक्षात भगवान से कहा। हाँ, तो भगवान से कहा कि ऐसी हम लोगों में ज़्यादा कुछ बातचीत हो गई और हमें परस्पर सांप मिल गया है, तो अब सांप की निवृत्ति हमारी आप जो है कर दीजिए, हमें जो है ये सांप ना लगे, एक दूसरे का सांप जो हमें मिल गया है ये ना लगे, आप ऐसे कुछ कृपा करिए। तो भगवान से बोले, हम्म, तत्तदा तदत्याचक्षतुर्विष्णुं दृष्ट्वा नित्यार्चने विभुं सापयोश्च निवृत्तिं तो ययाचाते रमापतिं। तो जय विजय बोले, हम आपके भक्त हाँ दोनों कैसे ग्राह और हाथी की योनि में जाएंगे, हे कृपा सिंधु हम दोनों का साप निवृत्त कर दीजिए। हम्म, तो वो क्या कहते हैं कि हम आपके भक्त हैं, अब कैसे हम जो है हाँ, हाथी और मगरमच्छ की योनि में जाएंगे, है ना। तो कोई सामान्य मनुष्य भी जो है हाथी और मगरमच्छ की योनि में नहीं जाना चाहता, फिर ये तो भगवान के बहुत बड़े भक्त हैं और साक्षात भगवान जिनको दर्शन दें। तो जब साक्षात भगवान जिनको दर्शन देते हैं वो हाथी की योनि में जाएं या मगरमच्छ की योनि में जाएं, है ना, तो ये जो है बड़ी लज्जा की बात है। तो उन्होंने भगवान से कहा कि हम कैसे इस प्रकार की योनि प्राप्त करेंगे। तो आप क्या करें, आपके पास सब शक्तियां हैं, आप हम दोनों का साप निवृत्त कर दीजिए। तो इस प्रकार से उन्होंने भगवान से प्रार्थना की।
भक्ता वाम कथम देव गृहमातंगयोनिगो भविष्यावहाग्रपा सिंधो तच्छापो विनिवर्त्यताम। अच्छा, तो जय विजय दोनों भगवान के अनन्य भक्त हैं। और जब भगवान से कहा कि हम दोनों के शाप को आप जो है मिटा दीजिए, तो भगवान क्या बोले? भगवान बोले, हम्म, भगवान बोले कि मेरे भक्तों का वचन है कभी झूठ नहीं होता और मैं कदापि उसे अन्यथा करने में समर्थ नहीं हूँ। हैं, तो भगवान कहते हैं कि अपने भक्तों के वचन की रक्षा तो मैं करता हूँ, तो आप दोनों ने जो एक दूसरे को शाप दिया है उसको मैं मिटा नहीं सकता हूँ। हम्म, भगवान कह रहे हैं। हाँ, मद्भक्तयोर्वचो सत्यम न कचिन न कदाचिन् भविष्यति मयापि नान्यथा कर्तुं शक्यते तन् कदाचन। तो यहीं पर ही हम कथा को विराम देंगे, हैं, कि यहाँ पर जो है भगवान उन दोनों अपने भक्तों से कह रहे हैं कि तुम दोनों मेरे भक्त हो, तो तुम दोनों ने एक दूसरे को जो शाप दिया है तो इस शाप की रक्षा तो अब मैं करूँगा, क्योंकि तुम्हारा महत्व और तुम्हारी वाणी का महत्व समझ करके मैं जो है तुम्हारे शाप की रक्षा करूँगा। हैं, तो यहाँ पर कथा का विश्राम है। धन्यवाद। हरे कृष्णा।